आज मैं लेकर आई हूँ कच्चे केले की एकदम अलग तरह की रेसिपी। इतना मज़ेदार इसका टेस्ट होता है कि आपने एक बार इसे बना लिया तो बार-बार बनाना चाहेंगे। चपाती के साथ या चावल के साथ ये बहुत अच्छी जाती है। तो चलिए देख लेते हैं इसे कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहले हमें मसाले बनाकर तैयार करना होगा। एक पैन में डालिए आधा कप पानी और अब डालना है एक टेबलस्पून धनिया, एक टेबलस्पून जीरा और एक टेबलस्पून काली वाली सरसों। पीली सरसों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही खड़े गरम मसाले डालेंगे। तो यहाँ मैं डाल रही हूँ देखिए एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, थोड़ी सी काली मिर्च और हमें डालना है दो दालचीनी के टुकड़े। साथ ही हम डालेंगे सूखी हुई लाल मिर्च, हरी मिर्च का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और बस इसे एक मिनट के लिए उबाल लेना है और उसके बाद फ्लेम को कर दीजिए बंद और इसे हम रख देंगे साइड में और बाद में इसे ठंडा होने पे ग्राइंड करेंगे। ऐसा करने से मसाले अच्छे से ग्राइंड हो जाते हैं। इसके बाद हम केलों को भी तैयार कर लेंगे। तो केलों को पहले से काट के ना रखें क्योंकि ये काले पड़ जाते हैं। तो पहले मसाले तैयार कर लें, उसके बाद केलों को तैयार करना। इसके हेड एंड टेल पार्ट को काट दीजिए और देखिए केलों को काटने का ये बहुत ही आसान तरीका है। इस तरह से चीरा लगा लीजिए जो उसके लाइंस बने होते हैं उस पर, और ये बहुत आसानी से इसके छिलके निकल जाते हैं। देखिए मैं कैसे कर रही हूँ। तो ये कट लगा लेना है आपको और आसानी से छिलकों को निकाल लेना है। तो कट लगाते समय इस बात का ध्यान देना है कि बहुत गहराई में ना काटें, नहीं तो केले भी कट जाएंगे। बस छिलकों पे कट लगाना है और देखिए कितना आसानी से ये निकल रहा है। तो इसी तरह से सारे केलों को मैं कट कर लूँगी और इसे काटना है देखिए बड़े-बड़े टुकड़ों में। आप चाहें तो गोल आकार में भी काट सकते हैं, पर इस तरह से काटेंगे तो सब्जी देखने में ज़्यादा सुंदर लगती है। बीच से काट लेना है आपको लंबाई में और थोड़ा मोटा ही रखना है। और केलों को अब हम मैरिनेट करेंगे। तो यहाँ डालिए आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर और वन फोर्थ चम्मच काली मिर्च का पाउडर। साथ ही हम डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। और यहाँ देखिए मैं डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच बेसन। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है और इसकी कोटिंग भी बहुत अच्छी आती है। जब हम केलों को फ्राई करेंगे तो एक बढ़िया सा कुरकुरापन केलों पे आएगा। अब यहाँ मैं डाल रही हूँ एक चम्मच सरसों तेल। बाद में मैंने एक चम्मच और डाला था ताकि मसाले इस पे अच्छे से कोट हो जाए। तो जो कुकिंग ऑयल खाते हैं वही आप इस्तेमाल करें। देखिए अच्छे से कोटिंग हो गई है तो बस इसे पाँच मिनट के लिए हमें रख देना है। और यहाँ देखिए मसाले भी ठंडे हो गए हैं तो अब हम इसे ग्राइंड करेंगे। तो इसमें मैं डाल रही हूँ आठ से दस लहसुन की कलियाँ, और डेढ़ इंच टुकड़े अदरक के। साथ ही हम इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज़ का प्याज। और अब हमें स्मूथ पेस्ट बना करके तैयार कर लेना है। देखिए इस तरह से। तो मसाले हो गए हैं तैयार, आगे का प्रोसेस करते हैं। कढ़ाई में मैंने सरसों का तेल डाला है, तो आप जो भी तेल खाते हैं उसका इस्तेमाल कीजिए। और ये तेल है लगभग आधा कप, तो इस रेसिपी में तेल थोड़ा सा ज़्यादा लगता है। और अब हमें केलों को फ्राई कर लेना है। तो मैं दो बैचेज़ में इसे फ्राई करूँगी और जो केले पकते जाएंगे यानी फ्राई होते जाएंगे उसे मैं निकालती जाऊंगी और बाकी के केले भी इसमें ऐड करती जाऊंगी। इससे होगा ये कि केले बहुत जल्दी ही फ्राई हो जाएंगे। तो इसे उलट पुलट करके चारों तरफ से अच्छे से फ्राई कीजिए। फ्लेम को रखा है हमने मीडियम पे, मीडियम हीट पे सारे केले को अच्छे से फ्राई कर लेना है। और देखिए केले हो गए हैं फ्राई, तो इसे हम बाहर निकाल लेंगे। और जो केले अभी अच्छे से फ्राई नहीं हुए हैं उसे हम अभी और फ्राई करेंगे। तो देखिए इन सबको हम बाहर निकालेंगे और बाकी बचे हुए केले भी हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो इस तरह से फ्राई करेंगे तो ये बहुत जल्दी से भुन जाते हैं। तो सारे केले हो गए हैं फ्राई और देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं ये खाने में, ऐसे भी बहुत अच्छे लगते हैं। और बचे हुए तेल में हम इसमें डालेंगे panchforan. तो panchforan में जो जो मसाले होते हैं मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप देख सकते हैं। अगर आपके पास panchforan ना हो तो वो सारे मसाले डाल सकते हैं। इसके बाद मैंने इसमें डाला है एक मीडियम साइज़ का प्याज। प्याज को थोड़ी देर भून लेना है और थोड़ा कलर चेंज हो जाए तो वो जो मसाले हमने तैयार किए थे वो इसमें डाल देंगे और बढ़िया से इसे फ्राई करना है। जितना बढ़िया आप मसालों को भूनेंगे उतना ही टेस्ट अच्छा आएगा। तो बीच-बीच में इसे चलाते रहिए और इसे बढ़िया से फ्राई कीजिए। अब मैं यहाँ डाल रही हूँ आधा चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इससे कलर बहुत ही बढ़िया आता है। अब मिक्स कर लीजिए इसे और इसे बढ़िया से हमें फ्राई करना है बीच-बीच में चलाते हुए। चलिए अब डाल देते हैं इसमें एक मीडियम साइज़ का टमाटर और इसे भी बढ़िया से फ्राई करना है जब तक कि टमाटर गल ना जाए। तो इस पॉइंट पे हमें ऐड करना है स्वाद के अनुसार नमक। इससे होगा ये कि मसाले अच्छे से फ्राई हो जाएंगे और टमाटर भी गल जाएगा। और मसाले तली में थोड़ा चिपकने लगे हैं तो यहाँ पे थोड़ा सा मैं पानी डाल रही हूँ, लगभग दो बड़े चम्मच, ताकि मसाले अच्छे से भुन जाएं। बढ़िया से इसे मिक्स कर लीजिए और इसे चलाते हुए बढ़िया से हमें भूनना है। तो इस रेसिपी में हमने खड़े मसालों का इस्तेमाल किया है, उसे गर्म पानी में सोख करके ग्राइंड करके, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है और ये रेसिपी थोड़ी डिफरेंट लगती है। तो एक बार इस तरह से आप करके देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। और यहाँ देखिए मसाले अच्छे से हो गए हैं फ्राई, तेल भी सेपरेट होने लगा है। तो यहाँ मैं डाल रही हूँ लगभग डेढ़ कप पानी।
क्योंकि हम ग्रेवी वाली सब्जी बना रहे हैं जो चावल और चपाती दोनों के साथ अच्छी लगती है। मिला लीजिए इसे और एक उबाल आने के बाद अब हमें इसमें डालना है फ्राई किए हुए केले। मिक्स कर लीजिए एक बार और मीडियम हीट पे बस थोड़ी देर हमें पकाना है, बहुत ज़्यादा नहीं गला गलाना है क्योंकि केले बहुत जल्दी गल जाते हैं। इसमें डालेंगे एक चम्मच गरम मसाला पाउडर और ढक करके हमें दो से तीन मिनट तक पका लेना है। और देखिए ग्रेवी थोड़ी थिक हो गई है, बस हमें इतना ही रखना है क्योंकि ठंडा होने पे ये थोड़ी और गाढ़ी हो जाती है। और मैं आपको दिखाती हूँ केले भी अच्छे से पक गए हैं। वैसे कच्चे केले बहुत आसानी से पक जाते हैं, टाइम बिल्कुल भी नहीं लगता है। देखिए तो चलिए सब्जी हो गई है बनकर तैयार। और अब इस पे डालिए धनिया की पत्तियाँ और कवर करके इसे थोड़ी देर के लिए छोड़ दीजिए, फिर हम इसे सर्व करेंगे। तो कच्चे केले की ग्रेवी वाली सब्जी एक बार इस तरह से बनाकर देखिए, फैमिली में सबको बहुत पसंद आएगा। तो वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा और इस बढ़िया सी रेसिपी को शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। साथ ही कमेंट करके हमें बताइए कि आप किस जगह से या किस शहर से देख रहे हैं। इस तरह की और भी मज़ेदार रेसिपी देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए geetanjali's classic cuisine को और बेल आइकन को हिट कीजिए लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। So thanks for watching, bye bye and take care.